कि उनके पास एक्सपीरियंस की कमी थी, नॉलेज की कमी थी। आज भी मैं देखता हूं कि दो नेटवर्कों का झगड़ा हो जाता है या मैनेजमेंट के साथ कुछ छोटा मोटा खटपट हो जाता है, ये रातों रात कंपनी निकालने के लिए कोशिश करता है, अपनी कंपनी बना लेता है और उसको सिर्फ लीडरशिप का नॉलेज होता है। थोड़ा मस्ती मत करिए अभी तक, हाँ, लीडरशिप का नॉलेज होता है उसको, और उस लीडरशिप के दम पे, लीडरशिप के दम पे वो कंपनी शुरू कर देता है। ना उसको एडमिनिस्ट्रेशन का नॉलेज है, ना उसको मैनेजमेंट का नॉलेज है, ना उसको सॉफ्टवेयर का नॉलेज है। कहीं पे पांच दस लाख रुपए का सॉफ्टवेयर उठा लेता है और उस सॉफ्टवेयर में काम करना शुरू कर लेता है। पांच दस लाख पच्चीस लाख के सॉफ्टवेयर से कुछ भी नहीं होने वाला है। आपको उसी बंदे के साथ काम करना है, ध्यान रखिएगा। भले हम आप हमारे साथ करो नहीं करो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब भी किसी कंपनी के साथ आप करोगे, जो कंपनी चला रहा है उस ओनर को खुद को सॉफ्टवेयर कोडिंग प्रोग्रामिंग का नॉलेज होना सख्त जरूरी है। अलग-अलग लॉजिक्स पे काम करना चाहिए। और शायद मैंने आज तक पूरे वर्ल्ड में ऐसा आदमी नहीं देखा जो कंपनी भी चला रहा है, मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहा है, import एक्सपोर्ट भी कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन भी देख रहा है, अकाउंटिंग भी देख रहा है, बैंकिंग भी देख रहा है, मीटिंग भी कर रहा है, product के ऊपर दो-दो घंटा बात भी कर रहा है, लीडरों से भी मिल रहा है, एक साइड में मार्केटिंग भी हो रही है, एक साइड में लीडरशिप भी हो रही है। तो ये बहुत कम लोगों के पास नॉलेज होता है। फिर उनको क्या करना पड़ता है, चार चार पांच पांच पार्टनर बनाने पड़ते। भाई सॉफ्टवेयर का तू देख तो सॉफ्टवेयर के लिए एक डायरेक्टर, import एक्सपोर्ट तू देख तो उसके लिए एक डायरेक्टर, फिर, अ, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक डायरेक्टर, मैनेजमेंट, अलग अलग चार चार पांच पांच लोग मिलके एक कंपनी चलाते हैं। पांच सात महीना बड़ा प्यार से चलता है, लेकिन बाद में उनमें नोकझोंक और बहुत जबरदस्त तरीके से लड़ाई होती है। और ये पार्टनरशिप डायरेक्ट सेलिंग के लिए सबसे ज्यादा घातक है, मतलब बर्बादी है मान के चलो आप। और ये हम लोग भी कर चुके हैं। पार्टनरशिप बहुत डेंजर होती है क्योंकि आगे जाके उनकी फ्रीक्वेंसी मैच नहीं होती, क्योंकि अलग-अलग एनवायरनमेंट से अलग-अलग जगह से वो लोग आते हैं और बाद में उनमें नोकझोंक होती है और आगे जाके उसका इंपैक्ट बिजनेस में होता है, कंपनी बंद हो जाती है और उनके साथ जो लाखों लोग जुड़े हैं बाद में वो लोग भी बेघर हो जाते हैं। फिर अलग-अलग कंपनी में शिफ्ट, फिर वापिस एबीसीडी, वापिस एबीसीडी, वापिस एबीसीडी। तो हमारे पास कोई भी पार्टनर नहीं है और हम 25 साल का इस इंडस्ट्री का नॉलेज और एक्सपीरियंस लेके चल रहे हैं। सही मायने में अगर ये डायरेक्ट सेलिंग network marketing को अगर चलाना है तो हमारे पास हर चीज इन हाउस है। एक तो 25 सालों का नॉलेज, 16 साल का practical knowledge, manufacturing, import export, software, leadership, ये network marketing के नब्स को हम जानते हैं। मान के चलो कोई यहां का थाना का कोई बहुत बड़ा बिल्डर है, मान के चलो 25,000 करोड़ का, लेकिन वो बिल्डर उसके लाइन का है, उसको network marketing का कोई इल्म नहीं है। सॉफ्टवेयर कैसा होता है, लोगों के इमोशन क्या होता है, network marketing चलती क्या है, उनको कोई नहीं, तो वो बंदा भी इस काम का नहीं।
तो ऐसे बहुत सारे लोगों ने कंपनी चलाई, चलाने की कोशिश की। ज्यादा तो 99% लोगों के जेब में फूटी कौड़ी नहीं थी, ऐसे कंडीशन में भी उन्होंने कंपनी चलाने की हिम्मत की। आगे जाके रोलिंग सेटलमेंट हुआ, ना वो product वाले को पैसा दे पाए, ना सॉफ्टवेयर वाले को दे पाए, ना लोगों को कोई कमीशन दे पाए, और आगे जाके सारे के सारे बैठ गए। सबका डेटा मेरे पास है। तो ये सब चीजें, चीजें आपको होनी चाहिए। दूसरी बात, टैक्स। कभी जिंदगी में लोग टैक्स भरते नहीं। जीएसटी होता क्या है, टीडीएस होता क्या है, सब कुछ करने के बाद आपके पास पे आउट देने की दानत भी होनी चाहिए। आज रात को अगर ढाई से तीन करोड़ का पे आउट भी जनरेट होता है तो हमारा हाथ थोड़ा भी थरथराता नहीं है। सिस्टम ने जो बना बटन दब जाता, लाखों लोगों को पे आउट चली जाती है। और मैं यहां पर कोई बड़ी बड़ी बातें नहीं कर रहा हूं, मैंने तीस महीनों में यह करके दिखाया। और अब ये शुरुआत है, अब ये शुरुआत है। हिंदुस्तान के गली गली में ये काम हो रहा है। और जो लेवल पे हम लोग अगले पंद्रह बीस दिनों में सॉफ्टवेयर इंफ्रास्ट्रक्चर मैन्युफैक्चरिंग में जो इंप्रूवमेंट ला रहे, तो दो हज़ार तेईस में डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में e Biotorium क्या है किसी को बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मैं इतना बता दूं कि आज भी इस समंदर में से एक बकेट भी निकली नहीं, मार्केट बहुत खाली है। एथिक्स के साथ काम करिएगा, एथिक्स के साथ काम करो। कंपनी अपने जगह पे बहुत मजबूत है, कंपनी कोई चैरिटेबल ट्रस्ट नहीं, कंपनी भी कमा रही है। आप देखो कि इस अपॉर्चुनिटी से, इस product के माध्यम से आप क्या लेके जा सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से देखना है। एवरीथिंग is in house. हमारा चाय भी हम लोग खुद बनाते हैं, उसके लिए भी हम किसी को भी डिपेंडेंट नहीं।